हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सीमावर्ती बाड मेर में बिजली के तार सही करने विद्यूत पोल पर चड़े बिजली हेलपर की बिजली का करंट लगने से मौत हो गई परिचलों ने ये हलपर जिस वीडी इलेक्ट्रिकल में काम करता था उस पर और बिजली विभाग पर लापरवाही का आरोप लगा है जानकारी के मुताबिक बार्डमेड के वेडी इलेक्ट्रिकल के साथ ठेके पर हेलपर के रूप में कारे करने वाले अशोक कुमार पुतर चेनया राम मूठो की ठानी निवासी नागाना हाल गांधी नगर बार्डमेड काम करता था शनिवाय शाम को वो अध्योगी क्षेतर में एक विद्यूद लाइन सही करने के लिए बिचली के पोल पर चड़ा था और इसे ये बताया गया था कि बिचली के सप्लाई कार्ट दी गई है उसे बिना किसी सुरक्षा उपकरनों के विद्यूद पोल पर चड़ा दिया गया औ परिजनों ने ये हेलपर जिस वीरी इलेक्ट्रिकल में काम करता था उस पर और बिचली विभा की लापरवाही का आरोप लगा है सदर थाना पुलेस ने मामला दर्च कर जान शुरू कर दी है ये मामला मेरे मौस बेड़ी बाइगा लड़का था दो डाई साल से वीडी इलेक्ट्रिकल कंपनी कोई बाड मेर में विद्यूत परम का काम करती है इनके साहत में ये हेलपर की रूप में नियुक्त है और कल इसका ठेकेदार वीजे कुमार नाम है वो लेके इनको रीको की की लाइते स्टी कि रिको की लाइते सब्सक्राइब नियुक्त है इनको मैंने के लिए और उपर चड़ा तब इनके करंट का जटका आया और जटका आने यह उसल कर नेचे गिरा और जिसके बाद में यह उस्पेडल लाया और डॉक्टरों के दुवारा में को सब्सक्राइब जागरुक टिवी के लिए बार्ड मेर से ठाकरा राम में एकवाल की रिपोर्ट